11th physics के अंतर्गत चैप्टर नौ, ठोसों के यांत्रिक गुण भाग एक में आज हम प्रत्यास्थता, प्लास्टिकता और प्रत्यास्थ एवं प्लास्टिक वस्तुओं में अंतर देखेंगे। क्या है प्रत्यास्थता या इलास्टिसिटी? हमें पता है हम रबर को खींचते हैं और खींचने के बाद जब हम छोड़ते हैं तो वह अपनी पूर्वावस्था में आ जाता है। ये सामान्य रूप से हमने देखा है। मतलब किसी भी पिंड का वह गुण जिससे वह प्रत्यारोपित बल को हटाने पर अपनी प्रारंभिक आकृति और आकार को पुनः प्राप्त कर लेता है, प्रत्यास्थता कहलाता है। और उत्पन्न जो विरूपण होता है उसको हम बोलते हैं प्रत्यास्थ विरूपण। मतलब जो भी उसके आकार या आकृति में परिवर्तन होता है उसको प्रत्यास्थ विरूपण कहते हैं। मतलब वो अपनी पुनः प्रारंभिक अवस्था में आ सकता है जब आप उस प्रत्यारोपित बल को या लगाए गए बल को क्या करते हैं, हटाते हैं। और एक वस्तु होती है प्लास्टिक वस्तु, और उसमें प्लास्टिकता का गुण होता है। वो क्या होता है कि प्लास्टिक वस्तु क्या हुई या प्लास्टिकता का गुण क्या हुआ कि जब भी आप किसी पिंड पर बल लगाते हैं तो पिंड में अपना प्रारंभिक आकार प्राप्त करने की प्रवृत्ति नहीं होती है। मतलब वो स्थायी रूप से क्या हो जाता है, विरूपित हो जाता है। मतलब उसको आपने जैसा आप, आपने उस पर विरूप प्रत्यारोपित बल, आप जो भी बल लगाते हैं उसके ऊपर, तो बल लगाने के बाद वो स्थायी रूप से वो क्या होता है, उसका अपना आकृति और आकार जो है बन जाता है। फिर वो वापस पुनः अपनी प्रारंभिक आकृति और आकार में नहीं आता। तो इस प्रकार के पदार्थ को हम कहते हैं प्लास्टिक, और पदार्थ के इस गुण को हम कहते हैं प्लास्टिकता, प्लास्टिसिटी। और ये जो वस्तुएँ होती है, पदार्थ होते हैं, उनके प्लास्टिक बॉडी कहते हैं। ये बॉडीज़ जो होती हैं, ये इलास्टिक बॉडीज़ होती हैं जो प्रत्यास्थता का गुण बताती है, और ये प्लास्टिक बॉडीज़ होती है जो प्रत्यास्थता के गुण को प्रदर्शित नहीं करते हुए स्थायी रूप से विरूपित हो जाती है। चलिए अब हम जो अंतर वाली बात कर लें कि प्रत्यास्थ वस्तुएँ और प्लास्टिक वस्तुओं में क्या फ़र्क है, मतलब क्या डिफरेंस है जो आपकी इलास्टिक बॉडीज़ हैं और प्लास्टिक बॉडीज़ हैं उनमें क्या फ़र्क है। तो पहला फ़र्क तो बहुत आसान हमने समझ ही लिया था कि जब किसी वस्तु पर आप बाह्य विरूपक बल लगाते हैं, मतलब उसके आकार या आकृति में परिवर्तन करने के लिए बल लगाते हैं और वो वस्तु विकृत हो जाती है और बल हटा लेते हैं तो अपनी पूर्वावस्था में आ जाती है, तो ऐसी वस्तु को हम कहते हैं प्रत्यास्थ वस्तु, है ना। ये वाली लाइन भी यहाँ लिख सकते हैं, ऐसा कैसा भी यहाँ से यहाँ लिखा जा सकता है। बिल्कुल समझने की दृष्टि से अभी एक जैसी बात मैं यहाँ लिख रहा हूँ। देखिए, जब किसी वस्तु पर बाह्य विरूपक बल लगा और स्थायी रूप से विकृत हो जाती है, विकृत तो होती है पर कैसे होती है, स्थायी रूप से, और बल को हटा लेने पर अपनी पूर्वावस्था में नहीं आती है, तो ऐसी वस्तु को हम कहते हैं प्लास्टिक वस्तु। मतलब ये का ये आंसर यहाँ लिखना है, यहाँ विकृत हो जाती है, यहाँ स्थायी रूप से विकृत हो जाती है, पूर्वावस्था में आ जाती है, यहाँ पूर्वावस्था में नहीं आती है। दूसरी बात इसी में से आ जाएगी कि इसकी प्रत्यास्थता की सीमा अपेक्षाकृत अधिक होती है। मतलब जब इस पर आप विरूपक बल लगाते हैं तो ये वापस अपनी पूर्वावस्था में आ जाती है और प्रत्यास्थता की इसकी जो लिमिट है वो अपेक्षाकृत ज़्यादा है, इसकी प्रत्यास्थता की लिमिट अपेक्षाकृत क्या होती है, कम होती है। और महत्वपूर्ण बात यह कि इसमें विकृति अस्थायी होती है और इसमें विकृति क्या होती है, स्थायी होती है। तो आप इसमें पहले पॉइंट के अंदर ही तीसरा पॉइंट आपका छिपा हुआ है, ये देख लीजिएगा। और चौथा उदाहरण, चौथा आप उदाहरण के रूप में भी दे सकते हैं, जैसे सोना, चांदी, तांबा, इस्पात आदि जो है ये कैसी वस्तु हैं, प्रत्यास्थ वस्तुएं हैं। और प्लास्टिक वस्तुओं के उदाहरण में आप दे सकते हैं कि मोम, प्लास्टिसिन, गीली मिट्टी, ये सब क्या है, प्लास्टिक वस्तुएं हैं। आगे भी ये चैप्टर क्रम से अलग-अलग इसके भाग जारी रहेंगे। धन्यवाद।